दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि आप बिहार के किस ज़िले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ़ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक ज़रूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में 15 से 18 वर्ष के किशोरों के लिए स्लॉट बुकिंग कल यानी 1 जनवरी से शुरू। ऐसे करें रजिस्ट्रेशन, बत्तीस हज़ार डोज पहुँचा मुजफ्फर। जी हाँ, पंद्रह से 18 वर्ष के किशोरों के टीकाकरण के लिए शनिवार यानी 1 जनवरी से ऑनलाइन स्लॉट की बुकिंग और रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुका है। स्वास्थ्य विभाग के पोर्टल पर www.cowin.government.in पर रजिस्ट्रेशन कराना होगा। इसके साथ आधार कार्ड व मोबाइल नंबर पोर्टल पर अपलोड करना होगा। आपको बता दें कि मुजफ्फरपुर ज़िले के 16 प्रखंडों में स्थित 126 स्कूलों में टीकाकरण कैंप लगाकर किया जाएगा। सिविल सर्जन ने कहा कि ऑनलाइन के अलावा ऑन स्पॉट बुकिंग व रजिस्ट्रेशन भी होगा। ज़िले को बत्तीस हज़ार दो सौ बीस टीका पहले फ़ेज़ के लिए आवंटित हुआ है। तीन जनवरी से पूरे बिहार में टीकाकरण शुरू किया जाएगा। इसके लिए सभी मानकों का पालन किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार बोर्ड कक्षा 11 में नामांकन के लास्ट डेट 10 जनवरी तक बढ़ी। जी हाँ, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना ने इंटरमीडिएट परीक्षा 2021-23 के तहत कक्षा 11 में एडमिशन लेने से चुके छात्रों को आवेदन का एक और मौका दिया है। अब अभ्यर्थी 10 जनवरी 2022 तक आवेदन कर सकते हैं। इस समिति ने 27 दिसंबर 2021 तक आवेदन बढ़ाई थी। जानकारी के लिए बता दें कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन एवं शुल्क शिक्षण संस्थानों के प्रदान द्वारा समिति की website inter twenty three dot Bihar board dot online dot com के माध्यम से किया जाएगा। साथ ही जिन अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन कराया है लेकिन आवेदन शुल्क जमा नहीं हुआ है, वे 10 जनवरी 2022 तक आवेदन शुल्क भी जमा कर सकते हैं। बड़ी खबर, बिहार के इस ज़िले में बिना कोरोना जाँच रिपोर्ट के कैंपस में नहीं मिलेगा प्रवेश, हॉस्टल में रहने वाले छात्रों के बाहर जाने पर रोक। जी हाँ, गया ज़िले के दक्षिण बिहार केंद्रीय विश्वविद्यालय के दो कर्मी कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। दो कर्मियों को संक्रमित पाए जाने के बाद विश्वविद्यालय प्रशासन की चिंता बढ़ गई है। कैंपस के सभी भवनों और छात्रावास को सैनिटाइज कराया गया है। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के संभावित खतरों से बचाव और संक्रमण के फैलाव को रोकने के लिए कुल सचिव कर्नल राजीव कुमार सिंह ने नोटिस जारी की है। नोटिस के अनुसार तीन जनवरी से खुल रहे विश्वविद्यालय में प्रवेश पाने के लिए बहत्तर घंटे पहले तक की कोरोना जाँच की निगेटिव रिपोर्ट दिखाना अनिवार्य है। बगैर जाँच रिपोर्ट के किसी को भी कैंपस में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। प्रवेश द्वार पर थर्मल स्कैनिंग की व्यवस्था की गई है। बगैर मास्क के कैंपस में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। नियमों को तोड़ने वाले पर कार्रवाई की चेतावनी भी दी गई है।
बड़ी खबर, पटना के 720 स्कूलों के चार लाख तिरानवे हज़ार बच्चों का वैक्सीनेशन। तीन जनवरी से बच्चों के वैक्सीनेशन की तैयारी। राजधानी में 24 घंटे में तैयार होगा सेंटर। जी हाँ, एक जनवरी से बच्चों के वैक्सीनेशन के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू हो गया है। पटना से लेकर राज्य के अन्य जिलों में बच्चों के वैक्सीनेशन को लेकर कोविन पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन चल रहा है। इस बीच राज्य के सभी जिलों में बच्चों के वैक्सीनेशन को लेकर सेंटर की तैयारी युद्ध स्तर पर है। पटना में 720 हाई स्कूलों के चार लाख तिरानवे हज़ार बच्चों के वैक्सीनेशन की तैयारी चल रही है। अगली बड़ी खबर, नीतीश के समाज सुधार अभियान पर तीसरी लहर का साया, अब जनसभा नहीं करेंगे, गया का कार्यक्रम बदला। जी हाँ, बिहार में शराबबंदी के अभियान को सफल बनाने के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लगातार समाज सुधार अभियान पर निकले हुए हैं। नीतीश कुमार अपने इस अभियान के दौरान न केवल शराबबंदी बल्कि दहेज प्रथा और बाल विवाह जैसे सामाजिक कुरीतियों के ऊपर भी हमला बोल रहे हैं। लेकिन अब नीतीश के इस समाज सुधार अभियान पर कोरोना वायरस की तीसरी लहर का साया बढ़ता दिख रहा है। आने वाले दिनों में सीएम अपने इस अभियान के दौरान होने वाली जनसभा को स्थगित कर सकते हैं। सूत्रों की माने तो इस पर सहमति बन चुकी है और केवल आधिकारिक घोषणा होना बाकी है। वहीं नए साल में नीतीश के इस अभियान की शुरुआत गया ज़िले से होने वाली है। अब उनके कार्यक्रम में बदलाव किया गया है। सीएम नीतीश 4 जनवरी को गया के गांधी मैदान में प्रस्तावित समाज सुधार अभियान और जनसभा को संबोधित नहीं करेंगे। अब गया की बजाय औरंगाबाद में उनका कार्यक्रम होगा। बड़ी खबर, आईटीआई छात्रों के लिए खुशखबरी, बिना परीक्षा दिए ही हो जाएँगे प्रमोट, इस कारण लिया गया फैसला। जी हाँ, बिहार के पौने दो लाख आईटीआई छात्रों के लिए राहत की खबर है। कोरोना के खतरे को देखते हुए औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान के छात्रों को बिना परीक्षा सीधे दूसरे वर्ष में प्रमोट कर दिया जाएगा। प्रशिक्षण महानिदेशालय भारत सरकार ने कोविड संक्रमण के बढ़ते खतरे के मद्देनजर यह निर्णय लिया है। डीजीटी की ओर से इस बाबत आदेश भी जारी कर दिया गया है। आपको बता दें कि सत्र 2020-22 के सभी प्रथम वर्ष के छात्र जो हाल ही में संपन्न हुए अखिल भारतीय व्यावसायिक परीक्षा के प्रैक्टिकल तथा इंजीनियरिंग ड्राइंग की परीक्षा में पास है, उन्हें फ़र्स्ट ईयर में पास घोषित कर सीधे सेकेंड ईयर में प्रमोट कर दिया गया है। प्रमोट छात्रों के सेकेंड ईयर की कक्षाएँ तीन जनवरी 2022 से शुरू होगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में गणतंत्र दिवस समारोह में आम लोगों की नो एंट्री, सांस्कृतिक कार्यक्रम पर भी रहेगी पूरी तरह रोक। जी हाँ, गणतंत्र दिवस समारोह 2022 के मौके पर सीमित संख्या में ही आगंतुक शामिल हो सकेंगे। गणतंत्र दिवस समारोह में आम जनता को आमंत्रित नहीं किया जाएगा। मंत्रिमंडल सचिवालय द्वारा गणतंत्र दिवस समारोह को लेकर सभी विभागों के अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव, सचिव प्रमंडलीय आयुक्त व जिलाधिकारियों को कोविड 19 महामारी के संक्रमण को लेकर गाइडलाइन जारी की गई है। विभाग के पत्र में स्पष्ट किया गया है कि कोविड संक्रमण को देखते हुए पटना के गांधी मैदान एवं राज्य के सभी जिलों में गणतंत्र दिवस समारोह में सोशल डिस्टेंसिंग को बरकरार रखते हुए आगंतुकों की संख्या कम करके एक चौथाई से लेकर छठे भाग तक किया जाए।
बड़ी खबर, बिहार में पछुआ हवा से घटेगा न्यूनतम तापमान, साफ़ रहेगा मौसम, अगले दो दिनों तक कोहरा गिरने की संभावना। जी हाँ, पटना मौसम पूर्वानुमान के अनुसार अगले 24 से 48 घंटे तक मौसम साफ़ रहने की संभावना है। इस दौरान सतह से 0.9 किलोमीटर ऊपर पछुआ हवा चलेगी और न्यूनतम तापमान में 2 से 3 डिग्री तक गिरावट दर्ज की जाएगी। वहीं अगले एक से दो दिनों मौसम में शुष्क रहने और एक दो जगहों पर कोहरा होने की संभावना है। मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार अगले दो दिनों में न्यूनतम तापमान 9 डिग्री के आसपास और अधिकतम तापमान 20 से 21 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की संभावना है। आपको बता दें कि राज्य में सबसे कम छपरा का न्यूनतम तापमान 9.8 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। अगली बड़ी खबर, सीएम नीतीश कुमार समेत सभी मंत्रियों का संपत्ति ब्यौरा अपलोड, मुख्यमंत्री से अमीर निकले उनके मंत्री। जी हाँ, सीएम नीतीश कुमार समेत सभी मंत्रियों की संपत्ति का ब्यौरा शुक्रवार की रात कैबिनेट विभाग की वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया। इसके मुताबिक मुख्यमंत्री से अमीर उनके मंत्री है। मुख्यमंत्री के पास करीब पचहत्तर लाख रुपए की संपत्ति है, जबकि मंत्रियों के पास इससे अधिक संपत्ति है। सीएम की कुल संपत्ति का मूल्य पिछले वर्ष की तुलना में करीब 18 लाख रुपए बढ़ा है, जबकि उनके मंत्री राम सूरत राय कुमार की संपत्ति में करीब एक करोड़ रुपए की वृद्धि हुई है। मंत्रियों की संपत्ति की बात करें तो मुख्यमंत्री के पास 75 लाख रुपए, मंगल पांडे के पास एक दशमलव चौवन करोड़ रुपए, विजय चौधरी के पास दो करोड़, अशोक चौधरी के पास छह करोड़, शीला मारी के पास तीन दशमलव पचहत्तर करोड़, मुकेश सहनी के पास बारह करोड़, नितिन नवीन के पास दो दशमलव बारह करोड़, शाहनवाज हुसैन के पास तीन दशमलव सत्तर करोड़ और सुमित कुमार सिंह के पास चार दशमलव पाँच करोड़ रुपए की संपत्ति है। अगली बड़ी खबर, देश में बढ़ रही बेरोजगारी, झारखंड तीसरे और बिहार चौथे नंबर पर, हरियाणा का हाल बुरा। जी हाँ, रोजगार सृजन की तमाम कोशिशों के बावजूद देश में बेरोजगारी बढ़ रही है। गुजरे साल के आखिरी महीने के रोजगार की उपलब्धता का विश्लेषण बताता है कि कई राज्यों में दिसंबर में नवंबर की तुलना में रोजगार के अवसर काफी कम हुए हैं। नवंबर दिसंबर की तुलना करें तो बिहार में एक प्रतिशत से अधिक बेरोजगारी बढ़ी है। नवंबर में राज्य में बेरोजगारी दर चौदह दशमलव आठ प्रतिशत थी, दिसंबर में यह सोलह प्रतिशत हो गई है। देश के छह राज्यों में बेरोजगारी दर इस समय दो अंकों में है, बिहार का स्थान चौथा है। अगली बड़ी खबर, नए साल के पहले ही दिन खुशखबरी, एलपीजी गैस सिलेंडर के दाम हुए कम। जी हाँ, नए साल के पहले ही दिन लोगों को महंगाई से राहत मिली है। नए साल के मौके पर एलपीजी सिलेंडर के दामों में कटौती की गई है। आपको बता दें कि सरकारी कंपनियों ने एलपीजी गैस के दामों में 1 जनवरी 2022 से कटौती की है। इसके बाद कॉमर्शियल सिलेंडर का दाम घट गया है। मिली जानकारी के मुताबिक सार्वजनिक क्षेत्र के तेल कंपनियों ने शनिवार को 19 किलोग्राम वजन वाले कॉमर्शियल एलपीजी गैस सिलेंडर की कीमत में एक सौ दो दशमलव पचास रुपए की कटौती की है। बताया जा रहा है कि नई कीमतें एक जनवरी 2022 से लागू हो गई है। कॉमर्शियल सिलेंडर के दाम घटने से ढाबों, रेस्टोरेंट और चाय के दुकान वालों को फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा आपको बता दें कि सरकार ने घरेलू गैस सिलेंडर, छोटे सिलेंडर के दामों में कोई फेरबदल नहीं किया है। अगली बड़ी खबर, पटना के अटल पथ पर तेज रफ्तार में गाड़ी दौड़ाने वाले सावधान, जेब ढीली करेगी ये मशीन। जी हाँ, अगर आप बिहार के राजधानी पटना के अटल पथ पर सफ़र कर रहे हैं और आपकी आदत तेज गति से वाहन चलाने की है तो जल्द अपनी इस आदत को बदल लीजिए। दरअसल बीते दिनों अटल पथ पर तेज रफ्तार के कारण हुए सड़क हादसों से जुड़ी कई खबरें सामने आई है। इनमें अधिकांश तेज गति को वजह बताया गया है। कई मामलों में जान तक चली गई है। इन हादसों पर तमाम लगाने के लिए पटना पुलिस एक्शन मोड में आ गई है। इसी कड़ी में पटना यातायात पुलिस ने शुक्रवार को अटल पथ पर तेज गति से वाहन चलाने वालों के खिलाफ स्पीड रडार गन के माध्यम से अभियान चलाया। इस दौरान 12 वाहनों को पकड़ा गया, जिनकी स्पीड 60 किलोमीटर प्रति घंटे से अधिक थी। बड़ी खबर, बिहार में स्कूल कॉलेज बंद करने पर बोले सीएम, स्थिति इतनी खराब नहीं। नीतीश ने कहा, जल्द पटना में होगी ओमिक्रॉन की जांच, सजग रहने की ज़रूरत। जी हाँ, बिहार में ओमिक्रॉन के आए मामले पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि अभी यहाँ जांच नहीं हो रही है, यहाँ जांच की व्यवस्था की जा रही है। वहीं कोरोना के बढ़ते प्रभाव को लेकर स्कूल कॉलेज पर मुख्यमंत्री ने कहा, अभी हम लोग असेसमेंट करेंगे, इतनी खराब स्थिति नहीं है। हमारे यहाँ सारे चीज़ों पर आकलन करने के लिए यह बैठक कर रहे हैं। हम लोग मीटिंग करेंगे, यह तय करेंगे कि आगे क्या करना होगा, आगे किस तरह से काम किया जाए। सीएम नीतीश कुमार गुरुवार को पूर्व विधायक नवीन किशोर सिन्हा की पुण्यतिथि पर पहुँचे थे, तभी उन्होंने ये बात कही थी। और अंत की बड़ी खबर, नेशनल मेंस कम मेरिट छात्रवृत्ति के लिए तीन जनवरी से शुरू होंगे आवेदन। जी हाँ, राष्ट्रीय आय सह मेगा छात्रवृत्ति के ऑनलाइन आवेदन की तिथि एस टी आर टी द्वारा जारी की गई है। ऑनलाइन आवेदन तीन जनवरी 2022 से शुरू होगा। इससे पहले स्कूलों द्वारा S C I R T website पर जाकर रजिस्ट्रेशन करना होगा। स्कूलों का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 1 जनवरी से 15 जनवरी तक होगा। स्कूल रजिस्ट्रेशन के बाद ही संबंधित स्कूल के छात्र रजिस्ट्रेशन करवा सकेंगे। इस छात्रवृत्ति के लिए पचपन फ़ीसदी अंक के साथ सातवीं कक्षा पास छात्र ही योग्य है। आज के लिए आपका सवाल बताएँ कि बिहार में बेरोजगारी दर को कम करने के लिए बिहार सरकार को क्या कदम उठाने चाहिए। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएँ।